तो आज दोस्तों हम लोग बिहार के ऐतिहासिक झलक के बारे में देखेंगे, यानी आज हम लोगों के सामने क्या होगा, बिहार का ऐतिहासिक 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 झलक आज हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो ऐतिहासिक झलक में देखते हैं बिहार इतिहास से आज कौन-कौन से प्रश्न हैं। बिहार राज्य का वर्णन किन दो महान ग्रंथों में मिलता है? ध्यान रखना दोस्तों, बिहार के बारे में प्रथम, बिहार के बारे में प्रथम चर्चा अगर हम लोग देखें तो प्रथम चर्चा हम लोगों को ऋग्वेद में ही मिल जाती है, ऋग्वेद में ही मिल जाती है। फिर आगे चल करके सतपथ, सतपथ, सतपथ ब्राह्मण में, सतपथ ब्राह्मण में, ब्राह्मण में इसके बारे में विस्तार से चर्चा होती है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बिहार राज्य का वर्णन किन दो महान ग्रंथों में, तो महान ग्रंथ की अगर हम लोग बात करेंगे तो एक तो हो जाएगा भाई रामायण, रामायण में भी हम लोगों को इसके बारे में चर्चा मिलती है। इसके अलावा महाभारत में भी अपने बिहार की चर्चा होती ही होती है, ये यहाँ से ध्यान रखना है। हाँ, पहली बार तो ऋग्वेद में इसका उल्लेख होने लगता है कि भाई बिहार यानी कोई क्षेत्र है जहाँ के लोग कीकट हैं, कीकट के नाम से वर्णन होता है। शतपथ ब्राह्मण में स्पष्ट रूप से उल्लेख होने लगता है। लेकिन ग्रंथों की बात करेंगे तो रामायण महाभारत में इसका वर्णन विस्तार से आता है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम ने विश्वामित्र से गुरुकुल में शिक्षा ग्रहण की थी, जो कि अपने बिहार में ही स्थित था। कहाँ पर भाई? अपने बिहार में। अपने बिहार में कहाँ पर वो क्षेत्र स्थित था? तो अपने बिहार में दोस्तों वो क्षेत्र बक्सर, बक्सर के अंतर्गत आता था। वर्तमान का जो बक्सर क्षेत्र है ना, यही महर्षि विश्वामित्र का आश्रम हुआ करता था, बक्सर क्षेत्र रहता था। ऋग्वेद में बिहार वासियों को क्या कहा गया था? तो ऋग्वेद में बिहार वासियों को कीकट कहा गया था। किस नाम से संबोधित किया गया था? कीकट के नाम से संबोधित किया गया था। ये यहां से करना है। चलो भाई स्क्रीनशॉट रखते हुए चलो, सभी के लिए दोस्तों क्या रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बनेगा। आगे चलें, चलिए नेक्स्ट पड़ाव पर आते हैं। बिहार का प्राचीनतम वर्णन अथर्ववेद व पंचवीस ब्राह्मण में मिलता है, जिसमें बिहार को क्या कहा गया था? इसमें बिहार को दोस्तों व्रात्या, व्रात्य क्षेत्र कहा गया था, व्रात्य क्षेत्र के नाम से संबोधित किया गया। ये बिहार का पुराना नाम बताया गया था व्रात्या, जो अथर्ववेद और पंचवीस में इसके बारे में वर्णन किया गया। प्रागैतिहासिक काल के साक्ष्य बिहार में वर्तमान में कहाँ कहाँ से हम लोगों को मिलते हैं? तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो ये हम लोगों को सारण से मिल सकते हैं, पटना से मिल सकते हैं, नालंदा से प्राप्त हुआ है, नालंदा के अलावा दोस्तों गया से प्राप्त हुआ है, गया आदि क्षेत्रों से, गया आदि क्षेत्रों से प्राप्त हुआ है, जिसमें सबसे अधिक तो सारण से, सबसे अधिक तो सारण से, सारण का दोस्तों जो चिरांद क्षेत्र है, कौन सा? चिरांद क्षेत्र, ये इसका गढ़ है, ये इसका क्या है? गढ़ है, ये ध्यान रखना है। भारत के 16 महाजनपदों में से तीन अपने बिहार में ही थे। कौन कौन से वो तीन थे? तो एक दोस्तों इनमें जो सबसे शक्तिशाली था, 16 महाजनपदों में जो सबसे शक्तिशाली था मगध, वो अपने बिहार में ही था। इसके अलावा दोस्तों वज्जी, इसके अलावा क्या वज्जी संघ पूरा का पूरा बनता था, और साथ में दोस्तों अंग प्रदेश। ये तीन अपने बिहार में थे। सोलह महाजनपदों में तीन क्या है, ये अपने बिहार में थे। मगध, वज्जी संघ और अंग, इन तीनों का संबंध अपने बिहार से बनता है। इसके अलावा आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो बुद्धकालीन दस गणराज, दस गणराज्यों की भी चर्चा होती है बुद्ध काल में, जिसमें से तीन अपने बिहार में थे। कौन कौन से थे तो ध्यान रखना दोस्तों, इसमें विदेह, यानी इसमें विदेह की चर्चा होती है, विदेह। इसके अलावा अगर देखा जाए तो बुली की चर्चा होती है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करेंगे तो लिच्छवी, लिच्छवी ये क्या थे, ये गणराज्य थे। ये गणराज्य थे जो दस गणराज्यों की चर्चा होती है, उसमें से तीन अपने बिहार के थे। कहाँ के? तीन अपने बिहार, ये यहाँ ध्यान रखना है। अठारह पुराणों की चर्चा होती है। महर्षि वेद व्यास यानी कृष्ण द्वैपायन ने अठारह पुराणों के बारे में बात करी है। तो अठारह पुराणों में से बिहार के प्रमाणिक स्रोत माने जाते हैं कौन कौन से, जिनमें बिहार का वर्णन होता है दोस्तों। तो ध्यान रखना है, इसमें मत्स्य पुराण, मत्स्य पुराण में बिहार का वर्णन है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो वायु पुराण में, और इसके अलावा अगर हम लोग बात करेंगे तो ब्राह्मण यानी ब्राह्मण, ब्राह्मण पुराण, इन पुराणों में हम लोगों को बिहार के साक्ष्य मिलते हैं। ये जो पुराण है इनमें हमको बिहार के साक्ष्य मिलते हैं, ये यहाँ से ध्यान रखना है, इनका वर्णन मिलता है। अंग महाजनपद जो कि दोस्तों सोलह महाजनपदों में से, सोलह महाजनपदों में से एक था, जिसकी राजधानी, राजधानी अगर देखा जाए तो राजधानी चंपा, चंपा मालिनी, चंपा मालिनी इसकी राजधानी बनती है। वर्तमान में बिहार के किन किन जिलों में इसका प्रमुख रूप से, प्रमुख रूप से विस्तार हम लोगों को मिलेगा? तो अंग महाजनपद को वर्तमान में अगर हम लोग फाइंड करेंगे तो हमको कहाँ मिलेंगे वर्तमान में दोस्तों? ये भागलपुर, भागलपुर, भागलपुर के साथ साथ अगर देखा जाए तो जो मुंगेर का क्षेत्र है ना, वहां पर इसका विस्तार दिखता है। यानी ये दो जिले हैं, कौन कौन से? भागलपुर, मुंगेर। बांका का क्षेत्र भी इसमें कुछ हिस्सा जुड़ता है, लेकिन प्रमुख रूप से अगर देखेंगे तो भागलपुर और मुंगेर में ये हमको मिलेंगे। महाजनपद काल का सबसे शक्तिशाली मगध महाजनपद वर्तमान में बिहार के किन किन जिलों में इसका विस्तार हम लोगों को मिलेगा, कौन कौन से क्षेत्र इसमें स्पष्ट रूप से मिलेंगे? तो स्पष्ट रूप से तो दोस्तों अपनी जो राजधानी क्षेत्र है पटना, पटना और पटना के इर्द गिर्द का पूरा का पूरा क्षेत्र। इसके अलावा दोस्तों इसमें बड़े जिलों में अगर देखा जाए गया, गया का क्षेत्र जो कि ये विशेष तौर से यहाँ से जुड़ते हुए चलते चला जाता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो नालंदा, नालंदा का क्षेत्र, ये सब मगध महाजनपद के अंतर्गत ही जुड़ते थे। सबसे ज़्यादा इसका विस्तार पटना में, वर्तमान जो पटना का क्षेत्र है वो सबसे ज़्यादा इसका विस्तार लेकर के चलता है भाई।
हो जाएगा सभी का पक्का। चलिए ये यहां से करते हुए चलिएगा, सभी के लिए विशेष रहेंगे। ये आज हमने कहा था कि आज हम लोग बिहार के ऐतिहासिक झलक को देखेंगे और ये इतिहास खंड के वे प्रश्न हैं जो अपने बिहार से बनते हैं और लगातार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इन सबको सावधानी से करना है। एलोरा के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? एलोरा की गुफा, एलोरा की गुफा दोस्तों ये कहाँ पर, अभी हमने आपको बताया कि ये महाराष्ट्र के अंदर, महाराष्ट्र के अंदर ये चलती है और इसको अगर देखा जाए तो राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट शासकों का इंपॉर्टेंस आता है। तो एलोरा का ये कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था ये आपसे पूछ रहा है, तो ध्यान रखना इसका निर्माण दोस्तों कृष्ण प्रथम ने करवाया था। किसने करवाया था? कृष्ण प्रथम। हाँ, सभी को नोट करना, आज बहुत गलत हुआ है भाई, सही करो, उसको क्या करना है, सही करते हुए चलना है ताकि आगे गलत ना हो। तो कृष्ण प्रथम ने इसका निर्माण कराया था, ये आप सबको ध्यान रखना है। एलोरा की गुफाओं में शैलकृत मंदिर बनाए गए हैं और ये मंदिर किसके किसके लिए है? तो एलोरा की गुफाओं में दोस्तों जो मंदिर हैं उनको अगर देखा जाए तो ये मंदिर हिंदू धर्म, इसके अलावा अगर देखा जाए तो इनका संबंध बौद्ध धर्म, इसके अलावा अगर देखा जाए जैन धर्म, इन तीनों के लिए ये विशेष होते हैं। एलोरा की गुफाओं में जो शैलकृत मंदिर बनाए गए हैं तीनों के लिए होते हैं, हिंदू धर्म के लिए भी हैं, बौद्ध धर्म के लिए भी हैं और जैन धर्म के लिए भी बनते हैं, तीनों के लिए बनते हैं भाई, ये ध्यान रखना है, ठीक है। महाबलीपुरम का सप्त पैगोडा द्वारा संरक्षित कला का साक्षी कौन सा बनता है ये आपको बताना है। तो ये साक्षी किसके शासनकाल के दौरान ये निर्माण कार्य होता है? तो पल्लव, पल्लव काल, पल्लव काल का ये सब दोस्तों साक्ष्य, साक्ष्य प्रस्तुत करते हैं, क्योंकि इनका निर्माण पल्लव शासकों ने करवाया है। महाबलीपुरम का जो मंदिर है, महाबलीपुरम के जो सप्त पैगोडा बनते हैं, ये पल्लव काल के शासकों के साक्ष्य का प्रमाण है और ये उन्हीं के साक्ष्य का प्रदर्शन करते हैं, ये आप सबको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट पर आइए भाई। एलोरा में ठोस शैल को काटकर बनाए गए प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसके संरक्षण में किया गया था? तो एलोरा का भी हमने आपको शुरू में ही बता दिया था, इसके लिए संरक्षण किसने दिया था? तो इसके लिए संरक्षण दिया था राष्ट्रकूट शासकों ने। किसने? राष्ट्रकूट शासकों ने, राष्ट्रकूट शासकों ने संरक्षण दिया था, ये ध्यान रखना भाई। चलो भाई, ये पॉइंट नंबर चार था, नोट कर लीजिएगा, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन कोई बात नहीं। किस पल्लव शासक के शासनकाल में पल्लव चालुक्यों के बीच में एक लंबा संघर्ष चला था? और ये लंबा संघर्ष अगर देखा जाए तो पल्लव शासक थे महेंद्र वर्मन, महेंद्र वर्मन, महेंद्र वर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन प्रथम के शासनकाल में इनके बीच में दोस्तों एक संघर्ष चला था जो कि लंबा था, काफी लंबा ये संघर्ष चला था जो कि यहां से आता है। हाँ, राष्ट्रकूट दांती दुर्ग वाले, बहुत बढ़िया। चलिए ये चार पांच इनका स्क्रीनशॉट अपने पास संकलित करते हुए चलिएगा, क्योंकि ऐतिहासिक खंड के ये महत्वपूर्ण बनेंगे भाई, हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पुलकेशन द्वितीय किसका महानतम शासक था? तो वातापी, वातापी के चालुक्य, वातापी के चालुक्य, चालुक्य, चालुक्य वंश का दोस्तों ये महानतम शासक के तौर पे जाना जाता है और इसी ने युद्ध में हर्षवर्धन को पराजित किया था। इसी ने हर्षवर्धन को पराजित किया, ये ध्यान रखना है। कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशन द्वितीय से संबंध रखता है जिसके बारे में वो प्रदर्शन करता है, ये आपको बताना है। तो कौन सा शिलालेख है भाई? एहोल का शिलालेख होता है। कौन सा? एहोल, एहोल का, एहोल का शिलालेख जो इसके बारे में वर्णन करता है और विस्तार से इसके विजयों को बताता है। पश्चिमी चालुक्य वंश का प्रसिद्ध शासक कौन सा इसमें दर्ज होगा? प्रसिद्ध शासक के लिस्ट में किसका नाम करेंगे? तो यही पुलकेशन द्वितीय का ही नाम यहां पर हम लोग लेकर के चलते हैं। पुलकेशन क्या हो जाएगा? पुलकेशिन, पुलकेशिन द्वितीय का नाम ही आप सबको यहाँ पे दर्ज करना है। तो छः सात आठ स्क्रीनशॉट जरूर रखिएगा क्योंकि ये सभी प्रश्न नए हैं और ऐतिहासिक दृष्टिकोण से आप सबके एग्जाम के लिए भी खास बनेंगे भाई। चलिए फटाक से इसको करिए, फिर हम लोग आगे की ओर चलेंगे। ठीक है, आगे चलें, नेक्स्ट पर आइए। द्वितीय पंडन साम्राज्य के समय भूमि की माप का उल्लेख किसमें मिलता है? तो थलवईपुरम, थलवई, थलवईपुरम में, थलवईपुरम में, थलवईपुरम में दोस्तों इसका वर्णन मिलता है, ये यहां से ध्यान रखना है। पुस्तक कथा सरिता सागर किसके द्वारा लिखी गई है जो कि विशेष चर्चा में रहती है? तो ये पुस्तक दोस्तों किसने लिखा है? कथा सरिता सागर। कथा सरिता सागर को अगर देखेंगे तो इसकी रचना करी थी सोमदेव ने। किसने करी थी भाई? सोमदेव ने इसकी रचना करी थी। विक्रमांक देव चरित्र के लेखक कौन थे? तो विक्रमांक देव चरित्र के लेखक में अगर देखेंगे तो नाम दर्ज होता है बिल्हण का। किसका नाम दर्ज होता है भाई? बिल्हण का। वैसे यहाँ पर बिल्हण लिख करके दिया भी है, ये यहाँ से ध्यान रखना है। किसका नाम दर्ज होता है? बिल्हण। ये बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा दोस्तों, आज का जितना भी एग्जाम एक्सप्रेस में हम लोगों ने पढ़ा है सभी के लिए विशेष रहेगा।